मन्से भिवंडी शहर पश्चिम माजी अद्यक्ष वशिर्षन माजी शाह का पर्मुख तता पर्चित्ध समाज सेवक पर्दिप जी बोड के द्वारा आज दिनांक 12 गस्त 2024 हो बिवंडी पश्चिम विधान सबा के भावी आमदार वैच्छो कुमिद्वार तता बिवंडी महानगर पालिका में महापोर है चुके विलासाल पाटिल के विरुद पत्रकार परिशत का आईजन किया गया पत्रकारों से भारतलाब करते हुए पर्दिप जी बोड के ने माजी महापोर विलासाल पाटिल पर विकास को लेकर लगाए कई कंभिर आरोग आईए देखें इसकी एक रिपोर्ट मेरा नाम प्रदीब्बोडे मैं मनसे में शेह cả़ था अबलल से राजिक्रान में काम करता हुए बिवनली के सिवसेना में आट साल तक में शाका प्रमुख भी था उसके बाद में मनसे में पास साल शेहर प्रमुख था अभी तिन साल से किसी पत्पेनेव में सामाजीक कार्य मेरा चालू है आपके माद्दम से जो मैं फ्रेस कांप्रस ले रहा हूँ मेरे मजदूर भाई जो भीवंडी के है मेरे माता भेन जैसे मद्दम वर्गी हो या पैसे वाले हो सभी के लिए में कुछ बाते एक रहवासी है किदर का वतंदार बुलके एक नागरिक बुलके में बताना चाता हूँ आपके माद्दम से गए एक मेने से भीवंडी शेहर में अलगी किसम का राजकरण चल रहा है जैसे हमारे जो विलासार पाटिल साहब है हमारे कुम्बर पारे में प्रभाग एक में पांच-छे बार चून की आये दो-तीन बार नगरत अच्छे रहे चुके महापूर रहे चुके अभी वो अमदार की के इलक्षन में जो है अपना नसीब आजमार है मैं एक नागरिक बुलके मुझे ये कहिना है क्या हमारे भीवन्डी शेहर को बत से बत्तर हलत अगर किसी ने किये और किसी ने हमको तोफे में दिये को हमारे विलासार पाटिल साब ने दिये फिरो व्रीज हो फिरो खड़े का सामराज्य हो पानी के वोस्ता हो अभी तो तुमारी टोर्ण आ गई है यह सब व्योस्ते के सक्त्यान हुनों ने किया है अभी रो नूज के महदम से आपको भूला के बता दें कि एजुकेशन यह हमारे खंदान का हमारे परिवर का बहुत बड़ा मतलब यह है मैं आपके महदम से बताने जाता हूँ एजुकेशन आपका इतना बड़ा शेत्र है तो गए 25-35 साल में महापाली के में आप चून के आयो में पावर आपके पास थी तो चार वाड में हमारा गरीब असी पर संगरी बड़ी आये मारा कालने हो गया संगम पाड़ा हो गया कोंबर पाड़ा हो गया अब गोकल नगार आजे नगार फोरा पाईसे वाला तेरिया है कि हमारे यहां दस बाज दस पंद्रा के घर है तुम्हें कितने मतलब वाचनाले बनाए इदर शिक्षा आपका मतलब इतना बड़ा शेत्र है तो गरीबों के लिए वाचनाले कितने बनाए गरीब के बच्चों को पढ़ने के लिए एक भी नहीं आप नुश के माज़त देख किया तो उनके गुंडे उनके नज्जिक के लोग आके वो सोचाले घर के तोड़ने लगाए सोचाले तक बानने दिये नी बस से बत्तर हद एरे की किये वो विकास की बात करते हैं बहुत बड़ी मतलब सोचनी की बात है दूसरा विश्या ऐसा है महारा कॉलनी हमारे बन वेविकास की बात करते हो हमारे मुस्लेम बादों संपन पढ़ा गे मुसलिम लोग जितने भी इमारा कॉलनी के हाजारों लोगों ने तन्मन धन से कितने बार आपको चून के दिया है कितने मुस्लिम बच्चे को महापली के में काम पे लगा है तुमने हमारे बच्चे भाजी के टोकरे टमाटे के ठैले ही उड़ाने के लिए है क्या आपके पीछे इतने इमांदल से काम करते है एजूकेशन की बात आप करते हो विकास की बात करते है का है विकास फिर बोलते है क्या कुछ आपके नूज के मादम से आप नूज वाले ही बोलते है वो भी बोलते हैं कि हमने कुमबर परे बहुत विकास किया है यह जो सिमिट के रस्ते एक उनके निदी से हुआ है क्या यह भाजब के निदी से सब रस्ता बनाया मामरडी के मद्दम से आप भी जानते मापाली के के नगर सरुक के पैसे से नहीं बनाइये जो रोड सिमिट का पूरा कॉम्बर परे में आजयनगर में ये बाजब के निदी से ये बना हुआ रोड है कुछ इन्हों ने किया नहीं हमारे कॉम्बर परे में और भीवन्डी का तो पूरा इतना सत्यनस्के के इसाब के भायर देखा जया तो बोले तीन एकर जगा है कामवे में अच्छी बात है अभी इलक्षन आया इसलिए तुम उसके बद्दम से लोगों को बता रहे हो कि तीन एकर जयमिन हम शिक्षा के लिए दे रहे फिर गए 25 साल से क्या शिक्षा नहीं थी जहां 25 साल में भीवन्डी के ताब पाश्चा थे किंग मेकर थे फिर आपने ओ टाइम पर इसकुल के लिए क्यों नहीं किये अभी आप जो बता रहे तीन एकर जयमिन दे रहे हो टैम से आपने क्यों नहीं किये अपके पावर भी थी पैसा भी था यहां से लेके दिली तक आपकी पहुंचे कोई मामूली आतम तो होो नहीं सामने कारेकर्ट हो नहीं पैसा पावर सब पूस तुमारे पास टैम से थार अभी नहीं आयाया क्या तो आभी दे रहो टैम पे लेके पए आहे तोह क्या उड़कित तक चैन्छे में भी मैज़िए तुमने दिये हो इसके रोड तुमारा को खड़ी तुमारी डाहर तुमारा उपर चलने वाला रोलर ऋब तुमारा लेकिन तुमने सच्ट और अच्चा डांबर ने दिये मठी दिये चम्मा तुमारे पास है इरे श् schwॉष हो पर और जब्सक्राक्षाल करतें चलता है उनका डामबर का लगी चलती है कि उनका अपिस के पास लगी है तुम है तुम आपडारों को और खाजदारों को दोशी ठरा रहे हो और ब्रीज बना एक पाइसा पहली बार जो महारा ट्रेम है जो हमारी जनता परेशा आने का वजन गारी जो है ब्रीज का फाइदा क्या है अंक्या फाइदा है तुम ने किये क्या बैटके तुम मैं तो जो पाट्य मों जा रहे हैं कुछ पाट्य के लेक्स नाग्रिक के तरफ से में वंधिक करता हूं उनको टिकिग मद दो विवन्डी में महापूर इनका लड़का बनेगा रामदार यह कर देगा इसने कुछ भी किया निये देखो मैं तुमको बोलता हूँ आद पार्टी में शामिल है वो कॉंग्रेस पार्टी में ताबर तुमको टिकेट कीज बेस पे दे रहे गए टाइम पर संतों सेटी ने बाजब छोड़के कॉंग्रेस में आया टिकेट लिया जैसा गिर फिर भाजब में घुज गया कल को यह गिरने का फिर से कोना अर्ग में जाएंगे क्या करणी नहीं है हर पार्टी को यह सोचना चाहिए कोई आदमी आता है तो पाच-देस साल उसको काम करना चाहिए पार्टी में पुराली लोग भी है ना कॉंग्रेस में क्या हो नहीं है उससार पार्टी एंको टिकेट नहीं गया है mission by को मैं कौकरी यह नहीं करद और स्वर बहुत कॉछी पार्टी यह नहीं है नोग है जो पार्टी के लिए आंधृन को हे बुरे संब्भी परटी लोग है जो पार्टी के में कहा सता काउय आतर बुरे से परड़े ते पार्ट विलास पाडिल के हमारा वेक्ति का शत्रू नहीं है बहुत अच्छा आदमी हो इंसान बोलके आंको सलाम दुआ करता है लेकिन काम के बारे में एक्दम जिरू है जिस तरह से देगा जाया है कि विवंडी के अंदर जो शत्रपती शिवाजी महाराच चौक है वो जो इलाका है वो जिवंडी का बहुती प्राइंड बाप माना जाता है और यह उनके ही वाड में आता है हमेशा है जब भी आंग के विलास पाड़ी के वाड में देखिए कि आप वहां पर गाडन है वहां पर इतनी सारी स्वीधा है तो आप जैसे बतारे तो यहां पर क्या कमी आधी मेरा यह बोलना है अपने वार में सोचाले हक निया लोगो का घर में बानने का हक निये क्या तो इनने बानने नहीं दिया ना लोग आज सोचाले में दो रुपर तीन रुपर देखे जाते हैं गरीब आदमी जो महिने का 10,000 कमाता है उनके घर में 45 आदमी है तो रोज क्या हूँ अगर रोज 30 रुपर देखा तो हजार रुपर जाता ना सोचाले में जो सोचाले बाजू में है वो तक तोड़ा गया है पांदापूल ट्रस्क के जगे पर जो परस्टों टारो जो आमदा थे तीस साल पहले उन्हें सोचाले बाज़े देखा वो तोड़ दियो उन्हें उसका शूटिंगे मेरे पास तो और तो लोग पानी भर देखा उदर जाते थे उनका पैसा बचता था अब दूश्री बात सबसे महत्व की बात है अपनी काम और ही नदी जो को बट इम्पोर इसे काम और इन दी आपनी मिलत नगर से आती है तंदो मिलत नगर हो गया तुम्हारा मारा कलने हो गया तुम्हां संगम पड़ा ज़िए अज़िए नगर और पिर बाद में जुना अपना बिज कोन सा जुना भी आज ये नदी एक में नदी ये काम नदी भीवंडी शेहर की उस नदी को तुम इतने साल से पावर्फुल लेता हो हमारे जैसे सामन्ने कारे करता ने तसील में तराटी में आईक्तों को लेटर दिया है कि भाईये ये नदी को तुम खोदो उसको फत्तर से बांकम करो और अज जोन बनाओ गाडन बनेगा बहुत दो क्लिम्टर काहां से मिलत नगर से लेकर तुम करोगे तो सिधा तुमारा एक आजे नगर तक पूरा साइट तो उसके बजाए लोगों ने उदर दोसो ड़ाइसो घर बांदे नदी में इसके आसिरवस से ये भाई साब के आसिरवस से विलासाब साब के दोसो डहएसो घर और ढदे दो दिन पानी किरता पूरा पानी रोड पर आता है किसकी बधोलत ही तुम बीवनडी के वरे नेता हो लगर अगरा दक्स मापर रह चुगे तुमारा काम है कि मेरे वयसे या मेरे वा आरे के वैसे बीवनडी में गंड़गी न तुमको रोकना नीची इन लिगल काम है भीवनडी शहर में पानी आथा दो दिन पानी गिरने के बाद तो नदी खोल करके नदी खुशुरत बना के तुम नहीं कर सकते थे आज हमारे हिंदु धरम का गनपदी बप्पा हो संडस के पानी में नदी ना लेके पानी हम लोग वि आज ही आप जैसे का महूल है गरम है तो इसमें आप क्यों उनके उपर जो ही इस तरह के आरूप लगा दो अच्छा सावले साब मैं कोई आमदार का खादार का इलेक्शन के लिए सब नहीं कर रहा हूं वो एलेक्शन को खड़े रहने के लिए उन्होंने पताया क्या मैंने इतना उकास किया है उन्होंने बताया एजुकेशन के लिए मैं इतना गया हूं और कर रहा हूं तो उसके बाद एक जागरूप नागरीक बोलके हमारा काम है हम लोग अगर चुप चाप बढ़ेंगे तो ऐसा कोई भी आदमी जुटे बाते करके मीडिया को दिशा भूल करक नागरीकों को गलक रास्ते का मतलब बता कि मैं कितना भारी अदमी हूं तो चलेगा निया एक जागरूप नागरीक बोलके मेरा करते वे अब मैं नहीं मेरे एसे लाकों हजारों लोगा करते वे लोग रोड पर उतरना चीए मेरे सभी मज़ूर भाईयों से भी वंडी के र महां पालिके के अंडर में अगर कि इन्के वह इतनी पावर है तो वह चोकन नंबर मार्केट और ताबर तुक। कपका बहां के जो तीन बत्ती में जो आज जो ट्रापिक जाम होती है अलगत ऐसे वह उदर मार्केट कर ने सकते हो करना चैथा कपका जब व्युकास की बात इत दो तुम इतने बड़े नेता हम पर बार्केवर कर बाइक पार्किन हो और इतना वैस्ता की सब गारिया सब करें पर लगते आज तुमारे हमारे परिवार को पुर भो लिए तुम्हकी में ओझतने सब गार्न yapıyor सभी बहुत हो जाएगा हुआ हो भी मावली मावली बात आपके सबया ने फिर दूसरी बात चवपन अपना यह तुमारा जटा मार किट जो है यह जो नाले पर बांदा है यह लाकों कौडर प्रखचा करके हो सब रहा है खतम हो रहा है तुम मार्किट किस काम का है कुछ भी न जो लाचार आदमी है, और कितना भी बड़ा रंदे, कितना भी बड़ा, वो सिर्फ खुद के लिए करेगा, समाज के लिए ने करेगा हूँ